हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं और आज के टाइम पर ये डिस्कस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, how to complete MA history syllabus. दोस्तों, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स जो वीडियो को देख रहे हैं वो MA History के स्टूडेंट्स होंगे और उनके मन में भी ये क्वेश्चन होगा कि हम अपना MA History का सिलेबस टाइम पर कैसे कंप्लीट करें और कंप्लीट करने के साथ साथ जो हमने पढ़ा है वो हमें याद कैसे रहे, ये भी एक रहता चीज़ें, ठीक है। तो इसके बारे में आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले दोस्तों, मैं एमए के बारे में बात करूं कि MA History है क्या, तो जैसे ही आप MA History कंप्लीट करते हो आपके नाम के आगे मास्टर लग जाता है कि आप इस सब्जेक्ट के मास्टर हो। और सिलेबस कंप्लीट करना ही इनफ नहीं है, यहाँ पर हमें अच्छे नंबर भी लाना है, चीज़ें हमें याद भी रहनी चाहिए जिससे हम आगे प्रिपरेशन करें। अगर मान लो कोई net के लिए जाता है, ठीक है, आगे जेआरएफ के लिए जाता है, किसी भी चीज़ के लिए जाता है, तो वहाँ पर वो चीज़ें याद नहीं रहेंगी तो बेनिफिट नहीं है, ठीक है। तो सिलेबस कंप्लीट करने के साथ साथ हमारे माइंड में भी चीज़ें रहें, उसके बारे में हम बात करेंगे। दोस्तों, मैं भी खुद भी एक MA History का स्टूडेंट रह चुका हूँ। मेरे सामने कुछ प्रॉब्लम्स थी, ठीक है, जिसका मैंने सॉल्यूशन निकाला था, ठीक है, आपके साथ वो डिस्कस करने वाला हूँ। क्या पता आपको उससे हेल्प मिले। और कमेंट करके बताइएगा क्या आपकी भी इस तरह की प्रॉब्लम है, ठीक है, क्या आपकी भी सेम प्रॉब्लम है, कमेंट करके बताइएगा। अगर अलग है तो क्या अलग है वो ज़रूर बताइएगा, मैं जानना चाहूँगा और उसके ऊपर मैं भी कुछ मैं सोचूंगा कि क्या सॉल्यूशन हो सकता है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले दोस्तों, मेरे सामने तीन प्रॉब्लम थी। सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम मुझे दिखा, ह्यूज syllabus. MA History का जो सिलेबस था वो बहुत बड़ा था, बहुत ज़्यादा लेंथी था। हर एक बुक के अंदर में ऑलमोस्ट टेन टू ट्वेल्व, ठीक है, टेन टू ट्वेल्व या टेन टू फिफ्टीन यूनिट्स थे, ठीक है, यूनिट थी। और यूनिट मतलब एक एक खंड के अंदर में, एक एक यूनिट के अंदर में पांच पांच चैप्टर थे, पांच पांच चार चार तीन तीन चैप्टर थे, ऐसे करके चैप्टर्स थे। तो एक बहुत बड़ा ना वो सिलेबस लगता था यार, इतने सारे चैप्टर। एक बुक पर्टिकुलर एक बुक हम उठाएं, जैसे M H I zero one, M H I zero one के अंदर में ऑलमोस्ट अट्ठाईस चैप्टर है, ठीक है। तो अट्ठाईस चैप्टर वो लगता था यार अट्ठाईस दिन तो ऐसे ही खत्म हो गए एक महीने के अंदर में, पर एक महीने में भी नहीं होने वाला क्योंकि वो बहुत बड़ा होता था, एक एक चैप्टर बीस बीस बाईस बाईस पेज का होता था, तो वो उस तरह से ना लगता था बहुत बड़ा। और ये बड़ा कब लगता है दोस्तों, जब आपने पीछे इस तरह का स्टडी नहीं किया हो, पीछे आपको करने की आदत ना हो, तब हमें ये चीज़ें लिखती हैं। और जिस स्टूडेंट्स ने इलेवेंथ ट्वेल्थ इलेवेंथ ट्वेल्थ के साथ साथ अगर उसने बीए जो ग्रेजुएशन का पूरा टाइम पीरियड रहा है तीन साल का, उसमें उसने अगर सही से पढ़ा है तब उसके लिए सिलेबस ज़्यादा बड़ा नहीं लगेगा। बट रियलिटी ये है MA History का सिलेबस थोड़ा सा ह्यूज है, जिसके कारण से टाइम पे कंप्लीट कर पाना थोड़ा सा प्रॉब्लम यहाँ पे देता है, ठीक है, समझ में आता है। दूसरा जो मेरे लिए प्रॉब्लम था, लैक ऑफ टाइम। मुझे टाइम बहुत कम मिला था, ठीक है। चीज़ें क्यों टाइम कम मिला, क्योंकि सही टाइम पे अपडेट नहीं मिलता था कि Exam कब होने वाले हैं, Admission कब होने वाले हैं। कई बार क्या होता था, Admission आपने डेढ़ दो महीने लेट लिया, डेढ़ दो महीने लेट लिया तो आप डेढ़ दो महीने स्टार्ट लेट स्टार्ट करोगे, बुक्स आपकी आई नहीं है, बाहर से बुक खरीदो, बाहर से बुक खरीद रहे हो तो ये प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम है, ठीक है, इस तरह से चीज़ें चल रही थी। तो वहाँ पर टाइम की हमेशा शॉर्टेज रहती है Ma History के स्टूडेंट्स के लिए, जो डिस्टेंस लर्निंग से पढ़ रहे हैं स्पेशली उनके लिए, क्योंकि डिस्टेंस लर्निंग वाले को कुछ पता नहीं चल रहा होता कि कैसे क्या करना है, कोई गाइडेंस नहीं मिल रही होती कि कैसे क्या करना है। तो यहाँ पर लैक ऑफ टाइम मुझे दूसरी प्रॉब्लम मेरे लिए दिख रही थी। तीसरी problem, one of the most important problem मेरे लिए जो थी वो थी लैक ऑफ स्टडी मटेरियल। दोस्तों अगर मैं इसके बारे में डिस्कस करूँ तो study material, lack of study material में यहाँ पे तीन चीज़ें मैंने रखी है। सबसे पहला था यूट्यूब कंटेंट, ठीक है, कोई भी यूट्यूब कंटेंट सही तरीके से अवेलेबल नहीं था यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे, ठीक है, जहाँ से मैं Ma History कंप्लीट कर सकूँ, ठीक है। बहुत कम पढ़ाने वाले थे Ma History, ठीक है, और पढ़ने वाले ज़्यादा थे पर पढ़ाने वाले बहुत कम थे। उसके बाद ही हमने The E Nub स्टार्ट किया और The E Nub पर हमने Ma History का डालना स्टार्ट किया, क्योंकि जो मुझे प्रॉब्लम फेस हो रही थी कि ये चीज़ें है ही नहीं, तो उसके बाद मैं ये लेकर आया, ठीक है, और आप सबकी बहुत ज़्यादा हेल्प मिली, ठीक है, वीडियो कराने में। और मैं चाहता हूँ कि आप जो भी स्टूडेंट्स देख रहे हो, अगर आपके लिए हेल्पफुल मिलती है तो प्लीज़ यार आगे दोस्तों को भी बोले शेयर करने के लिए, सब्सक्राइब करने के लिए, जिससे उन्हें भी आने वाले टाइम में हेल्प मिले। तो सबसे पहले चीज़ क्या मिला इस लैक ऑफ स्टडी मटेरियल के अंदर में, सोशल मीडिया पे कंटेंट नहीं है। अगर आप किसी और सब्जेक्ट के स्टूडेंट्स हो तो आपको यूट्यूब के ऊपर ही बहुत बड़ा सिलेबस मिल जाएगा, आप वहाँ से हेल्प लेकर इजीली कवर कर सकते हो। यूट्यूब की हेल्प लेने के लिए क्यों कह रहा हूँ मैं, क्योंकि डिस्टेंस लर्निंग में आप क्लासेस ले नहीं रहे सही से, क्लासेस मिल नहीं रही है सही से, ठीक है, तो आपके पास एक सोर्स बच जाता है यूट्यूब की, वहाँ से जाके लो। पर इसमें भी अगर आप एक ही टॉपिक को 10 अलग अलग चैनल पे पढ़ोगे तो I hope so आपको समझने के बजाय कंफ्यूज हो जाओगे। एक चैनल को फोकस करो, The E Nub जैसे चैनल्स के साथ जुड़ो, आगे बढ़ो, वो बेटर है। ज्वाइन करो, ठीक है, ज्वाइन का बटन पे ज्वाइन करो, वो बेटर रहेगा आपके लिए। दूसरा चीज़ क्या है, जो IGNOU की जो बुक्स है, IGNOU की बुक्स हैं वो क्वाइट लेंथी है, बहुत ज़्यादा लेंथी बनाई गई है। इस तरह की बनाई गई है कि वो यूपीएससी के स्टूडेंट्स अगर पढ़ते हैं तो बेस्ट है। इवन दो यूपीएससी के लिए बहुत बार IGNOU की बुक्स रिकमेंड की जाती हैं कि आप इस बुक से स्टडी कीजिए, यूपीएससी आपका निकलेगा, ऐसा कहा जाता है, ठीक है। तो वो बुक्स बहुत लेंथी है, वो समझने के पर्पज से नहीं बनाई गई है। अगर Ma History आप कर रहे हो, आपके पास 10-12 साल का टाइम है, अच्छे से पढ़ना है, एक एक चीज़ को समझना है, ठीक है, एनालाइज करना है, तब उस समय के लिए बुक वो बेस्ट है IGNOU की बुक। पर अगर आपको समझना है तो उस हिसाब से बुक्स नहीं बनाई गई हैं, ये मुझे फील होता था। बुक्स कैसी होनी चाहिए, तो मैं एक एग्जांपल देता हूँ। 2016 में मैं बीए फर्स्ट ईयर सोल के अंदर में बुक्स पढ़ रहा था, तो वहाँ की सोल की जो बुक्स थी, school of open learning soul की जो बुक थी फर्स्ट ईयर की, तो उसकी books same as like IGNOU की बुक्स की तरह बनी हुई थी। आज जिस तरह की IGNOU की बुक है उस तरह की बनी हुई थी। चैप्टर का नाम और पूरा ना लेंथ स्टार्ट और 10-12 पेज के अंदर में चैप्टर खत्म। क्या पढ़ाया चैप्टर के अंदर में, 3 पॉइंट में डिफाइन है कि ये वाला हमने टॉपिक ऐसे पढ़ा, खत्म। इस तरह की बुक हुआ करती थी।
जो बहुत ज़्यादा बोरिंग थी, समझ में नहीं आता था। अभी मैंने कुछ दिन पहले ही एस ओ एल की दोबारा बुक देखी जिसके अंदर में उन्होंने चीज़ें चेंज कर दी। चीज़ें चेंज क्या करी, एक तो थोड़ा बहुत जो फालतू चीज़ उसमें दे रखा था उसको हटाया उन्होंने, उसके बाद उन्होंने सबको पॉइंट्स में बांट दिया। पॉइंट में पॉइंट्स में बांटने का कारण क्या हुआ कि चीज़ें ना समझ में आती कि अच्छा इस टॉपिक के अंदर में हमें ये चीज़ें पढ़नी है, समझ में आया। जैसे ही समझ में आएगा ना तो आप अपने आप भी लिख सकते हो, ये चीज़ें रहती हैं, ठीक है। तो ये दो चीज़ होगी। तो बुक सही तरीके से नहीं है, मुझे ये लगता है समझने के लिए बुक अलग बनानी चाहिए इन्हें, ठीक है। और यूट्यूब पे कंटेंट नहीं है, ये भी एक प्रॉब्लम मेरे लिए थी उस समय। और तीसरी चीज़, जो सपोर्टिंग मटेरियल जो हमें बाहर मार्केट से ख़रीदते हैं, ठीक है, उसकी भी कमी है। एक ही पब्लिकेशन है जिसकी मोनोपोली एक तरह से मार्केट के अंदर में, नीरज पब्लिकेशंस की, ठीक है। एक दो और हैं बट वो पूरी तरह से अवेलेबल नहीं है मार्केट के अंदर में, तो ये एक प्रॉब्लम मुझे दिखी। नीरज पब्लिकेशंस की भी उन्होंने चीज़ें बहुत टाइम से चेंज नहीं करी है, उनको समय के साथ अपडेट करना चाहिए, चीज़ें अलग करना चाहिए, तो ये भी मुझे एक चीज़ दिखती है, ठीक है, जो मुझे उस समय प्रॉब्लम लग रहा था। इसका सॉल्यूशन मैंने सिंपली, और जो मुझे लगा कि ये सब चीज़ें तो चेंज होने से रही, अब यूट्यूब पे कोई बंदा अचानक से आके वीडियो बनाने से रहा, टाइम अचानक से बढ़ने से रहा, ठीक है, बुक्स IGNOU चेंज करने से रहा, तो इनका सॉल्यूशन कुछ अलग हमें करना पड़ेगा जिससे हमारा चीज़ें सॉल्व हो। तो इसका सॉल्यूशन क्या मैंने निकाला, सबसे पहले क्वेश्चन पेपर, मैंने 10 साल के क्वेश्चन पेपर स्टडी करना शुरू किया। एक बुक उठाया एम एच आई जीरो वन, सबसे पहले 10 साल के क्वेश्चन पेपर IGNOU की साइट पे से मैंने डाउनलोड किए। 10 साल का क्वेश्चन पेपर करने का मतलब क्या है कि एक साल के अंदर में जो दो Exam होते हैं, ठीक है, यहाँ पे मैं बात करूँ, एक साल के अंदर में दो बार Exam होते हैं। एक क्वेश्चन पेपर के अंदर में, ठीक है, एक क्वेश्चन पेपर के अंदर में टोटल 10 क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। अगर 10 क्वेश्चन है तो अलग अलग 10 चैप्टर से लिया गया है, तो मतलब कि आपने 10 लेसन पूरे किए। और दो बार Exam होते हैं तो दूसरा क्वेश्चन पेपर भी आपने लिया, दूसरा क्वेश्चन पेपर लिया तो उसमें भी 10 क्वेश्चन है, पर उस वाले क्वेश्चन पेपर से आपका सिर्फ 5 ही लेसन पूरे हुए, क्योंकि 5 क्वेश्चन तो इसमें से रिपीट हो गए, ठीक है। तो इस तरीके से ऑलमोस्ट मैंने 10 क्वेश्चन पेपर को सॉल्व किए, ठीक है, 10 साल के क्वेश्चन पेपर्स को सॉल्व किए। तो मुझे ये समझ में आया कि यार ज़्यादातर जो सिलेबस है ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। हर एक बुक के अंदर मैं पूरे में निशानी निशान लगा चुका हूँ मैं कि 10 साल के क्वेश्चन पेपर करने के बाद, और काफ़ी हद तक क्वेश्चन पैटर्न भी समझ में आया जो बहुत ज़्यादा यूजफुल था मेरे लिए, ठीक है। ये चीज़ पहली चीज़, क्वेश्चन समझ में आया कि क्या है पूछा जा रहा है, क्वेश्चन का पैटर्न समझ में आया कि किस तरीके से पूछा जा रहा है, और ऑलमोस्ट कह सकता हूं 10 साल के क्वेश्चन पेपर को कंप्लीट करने में मेरा जो सिलेबस था, जो बुक का सिलेबस था, वो ऑलमोस्ट 70% से ज़्यादा कंप्लीट हो चुका था। और क्वेश्चंस क्या रिपीट हो सकते हैं, किस तरह के क्वेश्चंस रिपीट किए जाते हैं Exam में, ठीक है, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन क्या है, वो सबका मुझे आइडिया मिल चुका था, ठीक है। इसको करने में मुझे ऑलमोस्ट 1 से 2 वीक लगे थे एक बुक का, ठीक है, 1 से 2 वीक अगर मैं आराम आराम से करूँ, अगर नॉर्मली कोई फास्ट करे तो 3 से 4 दिन में 10-10 ईयर के क्वेश्चन पेपर आप कंप्लीट कर सकते हो, समझ सकते हो, ठीक है। तो 3 से 4 दिन लगे थे मुझे ये क्वेश्चन पेपर को कंप्लीट करने में, ठीक है, समझ में आता है।
दूसरा स्टेप मैंने क्या किया, क्वेश्चन पेपर कंप्लीट हो गया भैया, उसको अलग रखा मैंने पूरा, जो जिस कॉपी में मैंने कंप्लीट किया, जहाँ पे मैंने लिखा सारा क्वेश्चन पेपर सब कुछ अलग रखा, एक बन गया पॉइंट। दूसरा पॉइंट मैंने स्टार्ट किया रफ रीडिंग। रफ रीडिंग क्या होता है भाई, तो मैंने सपोर्टिंग मटेरियल लिया, नीरज की जो पब्लिकेशंस बुक होती है वो लिया, IGNOU की बुक लिया, क्वेश्चन पेपर पहला निकाला, ठीक है, क्वेश्चन ये है, बुक के अंदर मैं गया, अच्छा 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 ये है, ऐसे ऐसे करके रफ रीडिंग किया, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, ये भी है, हाँ ये पॉइंट समझ में आ गया, अच्छा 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 यहाँ पे ये मतलब बनता है, ठीक है ठीक है, अच्छा ये सन था उसमें, अच्छा ये वाला गलती हो रखा, अच्छा इसको सही करो। इस तरीके से जो रफ रीडिंग होता है ना, फास्ट टाइम पे एकदम करते हैं, एकदम शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए करते हैं, वो रफ रीडिंग करना स्टार्ट किया मैंने, जिससे, और रफ रीडिंग ना एक बार नहीं कि एक बार पढ़ लिया हो गया, रफ रीडिंग का टाइम मैंने सेट किया कि मुझे 10 साल का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करना है, ठीक है, तो ऑलमोस्ट मुझे क्या करना पड़ेगा कि 4 दिन का टाइम लिया, 5 दिन का टाइम लिया, एक दिन में मुझे 4 क्वेश्चन पेपर सॉल्व करना है, 2 साल का क्वेश्चन पेपर एक दिन में सॉल्व करना है, तो 5 दिन के अंदर में मुझे क्या करना है, पूरे 10 साल का क्वेश्चन पेपर सॉल्व हो जाएगा 5 दिन का। और टोटल मैंने ऐसे 10 दिन किया, टोटल 2 बार ये क्वेश्चन पेपर को रिपीट किया, ठीक है, और क्वेश्चन तक याद हो गए थे कि ऐसे क्वेश्चन ये चीज़ें हैं। तो रफ रीडिंग बहुत ज़्यादा यूजफुल रही मेरे लिए, ठीक है। यहाँ पे तीसरा जो चीज़ आता है दोस्तों वो होता है प्रैक्टिस, ठीक है। प्रैक्टिस सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। आप ये दोनों नहीं भी करो ना, अगर ये कर लो तो भी आप Exam में पास हो जाओगे, अच्छे नंबर ले आओगे। ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ था, प्रैक्टिस एंड टाइम मैनेजमेंट, ठीक है। यहाँ पे टाइम लिख लो, क्योंकि देखो दोस्तों, अगर जब आप IGNOU के स्टूडेंट्स हो, IGNOU की बात कर रहे हो, तो Exam भी तो देने जाओगे ना, और डिस्टेंस लर्निंग वाले स्टूडेंट्स की सबसे बड़ी कमी है क्या है कि उनको चीज़ें पता नहीं है कि कैसे Exam होगा, ठीक है, कितना क्या करना है, तैयारी क्या करना है वो पता ही नहीं, लिखना कितना है उनको ये नहीं पता, ठीक है। वो पेज भरने पे डिपेंड करते हैं कि पेज कितना भरे, ये चीज़ है, तो इस पे नहीं। तो प्रैक्टिस मैंने क्या स्टार्ट किया कि भैया मुझे करना क्या है, एक क्वेश्चन मुझे 500 वर्ड्स में लिखने हैं, तो 500 वर्ड लिखने की प्रैक्टिस करो, स्पीड बढ़ाओ, कितना स्पीड है, मैं लिख पा रहा हूँ नहीं लिख पा रहा। अब मुझे याद तो हो गया क्वेश्चन कि क्वेश्चन में मैंने टोटल 10 पॉइंट, मैंने एक क्वेश्चन लिया, ठीक है, कि नगरीय सभ्यता बताओ हड़प्पा की, ठीक है, उसके अंदर मैंने टोटल 10 पॉइंट्स मैंने बना लिए। 10 पॉइंट को कैसे लिख के आ जाऊँ, 1 2 3 4 5 10, उसको डिफाइन भी तो करना पड़ेगा। डिफाइन करते समय मैं कितना कर रहा हूँ डिफाइन, ये भी मुझे देखना पड़ेगा। मैंने आपको समझाया इतनी सारी चीज़ें, पर सब थोड़ा ना लिख दोगे, उसमें से मेन चीज़ें ही तो उठा के लिखोगे, ठीक है। तो वो डिफाइन करना सीखना पड़ा मुझे, ठीक है। तो उसको प्रैक्टिस में ऑलमोस्ट मैंने एक महीने से ज़्यादा टाइम दिया, ठीक है। प्रैक्टिस में मैं रोज़ एक क्वेश्चन पेपर को उठाता, ठीक है, एक क्वेश्चन पेपर सॉल्व करता 3 घंटे का, 3 घंटा सॉल्व करने के बाद आराम से सो जाओ, ठीक है। फिर दोबारा से शाम वाम को वापस बैठो, हाँ अच्छा ये क्वेश्चन सॉल्व किया था, खुद ही चेक कर लो कि क्या था, मिला लो ओरिजिनल वाले क्वेश्चन पेपर से, सॉल्व क्वेश्चन पेपर से मिला लो, अच्छा ये था, ओके डन, इतने नंबर मिलते हैं, ठीक है। फिर इसी तरीके से रोज़ ऑलमोस्ट करा मैंने, ऑलमोस्ट महीने डेढ़ महीना 2 महीना किया इसको, ठीक है। तो वहाँ पे मेरा syllabus कंप्लीट करने में ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहा, ठीक है। ये मुझे ये लगता है प्रैक्टिस वाला सेशन, ठीक है। तो ये 3 चीज़ें जो मेरी सॉल्यूशन थी, तो ये मैंने किया था दोस्तों। इस तरीके से मेरा syllabus कंप्लीट हुआ था, नंबर भी अच्छे आ गए थे।
आपको ये बताना है कि आपकी प्रॉब्लम क्या है और आपने किस तरह का सॉल्यूशन ढूंढा है, ठीक है। क्या प्रॉब्लम आपकी सेम है मेरी तरफ से, कमेंट करके जरूर बताना। चीज़ें हमें समझ में आती है कि हाँ ये चीज़ें शेयर करने से पता चलती हैं कि क्या चीज़ें चल रही हैं, ठीक है। और जो भी आपके फ्रेंड्स हैं जो MA History करना चाहते हैं, IGNOU में पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो उनको कुछ गाइडेंस चाहिए, कुछ आइडिया चाहिए, तो आप हमारे चैनल सजेस्ट कर सकते हैं उन्हें, वो हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। यहाँ से बहुत सारी चीज़ें उन्हें सीखने के लिए मिल सकती है फ्रेंड्स। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.